अपने शरील पर टैटू बना के चीज़े याद रखना ये तो हमने शायद आमिर खान को ही करते हुए देखा था तो क्या आपको उनकी फिल्म गजनी याभ है तो क्या आने वाले समय में उनकी फिल्म गजनी का सीक्वल आने वाला है और कौन हैं वो एक्टर्स जिने इस फिल्म के लिए अप्रोच किया गया है तो आई ये जानते हैं अब सभी का स्वागत करती हूँ इस वीडियो में जहां आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग फिल्म गजनी चू के बारे में दोस्तो आमिर खान बॉलिवुट के एक ऐसे एक्टर है जिनकी फिल्मों का इंकजार सभी को रहता है जिनकी फिल्मों को लेकर सब लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड रहते हैं अब जैसा कि हम सब ही जानते हैं कि आमिर खान साल में एक या दो फिल्में ही लेकर आते हैं लेकिन उनकी ये फिल्में सूपर हिट होती हैं तो उनकी ऐसी फिल्मों को देखने के लिए भला फैंस कैसे एक्साइटेड ना हो अब बात करी जाए उनकी साल 2008 में आई साइकोलोजिकल थ्रिलर फिल्म गजनी की तो दोस्तों वो फिल्म आमिर खान की ही तरह अलग सी फिल्म थी यूनीक फिल्म थी जी हां उस फिल्म की कहानी बहुत ज्यादा अलग थी फिल्म में आमिर खान और आसन के जोड़ी हम सबी को नज़र आई हैं आमिर खान जहां हमें इस फिल्म में स्मार्ट बिजनिसमेंट संजी सिंगान या उस सचें के रोल में नज़र आए हैं उनका romantic अफ्तार देखा और इतना ही नहीं उनका aggressive अफ्तार भी देखा जी हाँ दोस्तो फिल्म में जब आमर खान अपनी lover कलपना को अपनी आखों के सामने मरता हुआ देखते हैं तो दोस्तो अब इस फिल्म में आमर ने अपनी acting का भरपूर प्रदर्शन किया है और इतना ही नहीं दर्शकों ने इस फिल्म को इतना ज्यादा पसंद किया था इतना ज्यादा फ्यार दिया था कि इस फिल्म ने box office पर तावर तोड कलेक्शन किया बात करी जाए फिल्म को लेकर दर्शकों के रियाक्शन की तो दोस्तों बहुत से लोग तो फिल्म को देखकर रोते हुए सिनेमा घड से बाहर आए थे अब बात करी जा रही है फिल्म के सीक्वल की तो सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दू कि contact के मीकर्जी औरbaj veramente आएप्र को चाहिए। चाहिए अब दोसे पहले रहा है कि फिर्म से जुडे काफी नाम सामने आ रहे हैं तो उससे पहले तो मैं आप सभी को बता दू कि हमें लीड रोल में कौन दिखने वाले हैं तो दोस्तो हम सभी को लीड रोल में दिखने वाले हैं वापस से हम सभी के चहीते मिस्टर परफेक्शनिस्ट यानि के आमर खान बात करी जाए फिल्म में नज़र आने वाले और हीरो हिरोईंस की तो कुछ नाम सामने आये हैं जिन में से अज़ुदेवगन, कियारा अडवानी और सारा अली खान ये तीन नाम है अब दोस्तो खबरों की मानी तो सारा अली खान फिल्म में हमें डॉक्टर के किरदार में नज़र आ सकती हैं लेकिन अभी तक सारा आली खान ने इस फिल्म के लिए हामीन नहीं भरी है वहीं दूसरी तरफ अज़देव गन और कियारा अजवानी ने भी फिल्म को लेकर कोई जवाब नहीं दिया है तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी वज़ा बन सकती है इस फिल्म के लेट होने की तो आप सभी को क्या लगता है कि क्या इन में से कोई इस फिल्म में हम सभी को नजर आ सकता है क्या ये लोग इस फिल्म के लिए हाँ कर देंगे अब बात करी जाए फिल्म की रिलीज देट की तो दोस्तों उसके बारे में अगर आपको जानना है या आपको इस फिल्म से जुड़ी कुछ और इंट्रस्टिंग इंसाइट स्टोरीज आपको जाननी है तो हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा तब तक के लिए हमारे चैनल बॉलीग्राट स्टूडियो को सब्सक्राइब करना ना भूले और आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए मैं जैनी शाहनवास लेती हूँ आप सभी से विदा झाल